कि वार्ड सदस वार्ड सत्यू और वार्ड सभा अज इन तिन मुद्धों पर तिन विश्यों पर बात करेंगे या खेर वार्ड सदस दिकास में इनकी कितनी युगदान है वाड सचीव अपने वाड में इनका युगदान क्या होगा और वाड सभा जरूरी है यान इन तमाम चीजों पर बात करेंगे उसे पहले मैं अपना पर्चे देदू नाम है मेरा शुनिल बौबी और आप इस समय देख रहे हैं अपना ख चिला कर कहा जा रहा है कि सरकार हमारे साथ धोखा कर रही है धोखा की है जिस उमीद के साथ हमें चुनाओं में लाया गया वह उमीद पर सरकार खरें नहीं उतर पा रही है हमें मान सम्मान की बात कौन करता है प्रती दिन हमें बैजती करवाया जा रहा है ना तो कोई से और वार्ट सचियों को बेज भी करवा रही है लेकिन हम बताएंगे कि गलती किसकी है सरकार की गलती है या मुखियाजी की गलती है या गलती आपकी खुद है या खुद आप निर्णाय कर सकते हैं कि आपको क्या करना चाहिए किया आपने उन्हें नीमों को ताक पर नहीं दखाए कि आप उस नीमों को पादन करते हैं कि प्रस्ण उच्ता है और जबाब भी मिलता है आप तमाम चीजों को जानिएगा कि सारा खोड़ को हम नहीं देखिए बंदो आपका अपना पावर देने के लिए कोई उपर से नहीं आएगा अगर कोई कभी जब नहीं देता है को ज है जब को मोटी किताब मिल गई को तो फिर आप किस्तार माँजने चाहरे हैं कि अधिकार को घक काम नहीं की नियम को बताने का काम कर रह यह लिखा पढ़िए विर आधिकार मीलेगा लड़ने की जड़ूवत नहीं सारीरिक टक्राव मत किजिए लाठियां मत चलाइए इस कलम को अपने हाथों में उठाइए और अधिकार पाइए बताइए मुख मंत्री को बताइए पंचाइदी राजबी भाग को कि आप वार्ट सदस और वार्ट सचीव है और चुनाओ के छो महिना पार हो गया चुनाओ के बाद और अब तक आपने क्या किया है आपके वार्ट में किस परकार से फ्लॉप हो चुका है नल्जल की योजना किस परकार से नली गली पकी करन भॉस होता जा रहा है उसे मरमत की जरूत है बताइए पहले हम बता देते हैं कि आप अगर वार्ट सदस वार्ट सचीव है तो कॉमेंट करके इसमें लिखिए मुकमंत्री जी को इस वीडियो के कॉमेंट में लिखिए कि आपके हां नल्जल योजना की हालत क्या हो गई है नली गली पकी करन की हालात क्या हो गई है दोस्तों मुद्ध की बात करते हैं ग्राम सभा की बैटकों में पूरे ग्राम के अतरिक्त परतेक वार्ड के अस्तर पर सभी लोगों की एक बैधानिक सभा होने की आउसकता महसूस की जाती है चुकि वार्ड सभा का छेतर वो जन संक्या ग्राम पंचायद की तुन्ना में अपेच्छाकरित काफी छोटी होती है एवं लोगों के उदेश का शमान होते हैं अतर वार्ड सभा की बैटकों में पूरे वार्ड छेतर की समस्या सही रूप से उठाई जा सकती है एसी बैटकों में लोग गंभिरता से उन विश्यों पर भी चर्चा करते हैं या कर सकते हैं जिने वे ग्राम पंचायद की दृष्टी में लाना चाहते हैं कि दोस्तों यहीं पर मिस हो रहा है आप अपने वार्ड में वार्ड क्रियानमन समीति प्रमंद समीति के साथ बैठक और आमसभा वार्ड सभा नहीं बोलाते हैं वहां से कोई योजना पारिद करके नहीं भिष्टे मौकिक आप बोल देते कि मेरे वार्ड वे फलाने के घर से फलाने के घर तक नली खराबे मुखिया जी आप उसको पास करवा दीजिए अरे बंदू कोई सुनने वाला नहीं है आप वार्ड सभा कीजिए वार्ड सभा में रजिस्टर में पॉर्सिंडिंग लीजिए कि रिवाइंडर कीजिए एक बारें दस बार कीजिए आप अपना जो सही काम है उस रूप से कीजिए गया तो निसी तोर पर हर लोग कुनेगा नहीं होता है उस कौपी को अप रजिस्ट्री मुखमंत्री के पास में कीजिए पंचाईती राज विभाग के पास में कीजिए रजिश्ट्री की जे रजिश्ट्री करते हैं तो उसका आपको एक डिस्टी भी मिल जाता कि आपने भेजा है आपको कहीं जाने की जरूरत नहीं बैट कर लिखा पड़े की ये आपको हर काम होगा लोग भी आपको पुछना भी सुरू कर देगा मांग सम्मान भी देना सभा की क्या होनी चाहिए किसी भी वाड सभा की दो बैठकों का अंतराल तीन महीने से अधीक कर नहीं होगा जिसमें आम जनता भी अपनी बातों को रखता है वाड सभा जो है खास सभा होती है लेकिन आप तो तरजी ही नहीं मिलता है लोग पंचायतों में खाली बेट के करते हैं देखने के लिए ही नहीं मिलता है कि वाड में बेटा कोई है लोग अपनी बातों को रख रहे हैं चाहे तो आप वहंगामा से ज़रते हैं ऐसके कारण अब सब्सक्राइब करते हैं कोई योजनाओं नहीं ले पाते हैं और सरकार वार में पंचायद्भवन है या समुदाइब में या किसी अन सुभधा जनक सार्जनिक अस्थान पर होगी अब वार्ट सभाब कहां किजिएगा सबसे पहला ग्रिष्टा अगर आपके वार्ट में पंचायद भवन पड़ता हो या पंचायद सरकार भवन पड़ता हो तो उसमें किजिए अगर आपके वाड में 25 सरकार भवन नहीं है तो अगर आपके वाड में समुदाइक भवन है तो वहां किजिए या अगर वह भी नहीं है तो लोगों के सुविधा के अनुसार की यहां पर लोग पहुच जाते हैं उस जगह पर लोगों से राय लेकर उस जगह को चैन करके वह वहां पर भी बैटक कर सकते हैं या किसी नीजी मकान या अस्थान पर नहीं होगी किसी के नीजी घर या अस्थान पर नहीं होगा सर्वजनिक जगह पर घर के अंदर नहीं होगा किसी का दलान होगा रहा है उर्सी सहमती है तो वहां करिए लेकि नीजी जगह पर नहीं तो लियाम जगापर होना चाहिए सब्वेदिक जड़नू कि किसी को आने में कोई तकलिफ नहीं हो घाओं में इसा होता है कि प्लाने कर से कीजिएगा यह भी जान लिए बैटक की सुचना वाट छेत्र में एक या एक से अधिक सहज दिरिष्ट अस्थानों पर शेकवा दें यानि शुचना निकालकर सवजनिक जगों पर अपने वाट के सवजनिक जगों पर चिपकवा दिजे या और उसके साद मोगड़ी बजवा सकते हैं गजोल पिटवा कर दोनी बिच्शे अंद्र से बहात पर चार करवा सकते दैसे लोगों तक बाते बैठक की पहुंजाए उस तरह से करना है अश्कूलों में प्रातना के समय बच्चों को जनकारी भी दे कर और वाड सदा सेवा मुआर सची दोवारा घर घर बैक्तिकत संपर्क सभी सुचना देकर आप बैठक कर सकते हैं लेकिन हर लोगों तक है कि सुचना पहुचनी चाहिए जैसे आप पहुचाए वाड सभा की बैठक के तुक कम से कम साथ दिन पुर्व कि आपको एक सब्ताफ पहले नोटिस करना है नोटिस का प्रकासन किया जाना आवस्यक होगा बैठक कि माने जिए बैठक अगर दस तारीक है तो एक दो तीन तारीक तक पाल दना है विसेश पर्योजन के लिए विसेश आपाद बैठक की सुचना तीन दिनों में कम नहीं हो निता यह अगर आपाद बैठक का कर रहे हैं तो कम से कम से कम तीन दिन पहले आपको वह सुचना निकलना है बैठक किया देस्ता आखिर कौन करेगा वाड सभा की प्रत करें सदस्त द्वारा हो जो बैठति उपस्थित सदस्तिों को वहूमत द्वारा उसे पर्योजनास नीर्वाचित हो सके। बैठक का कोरम और गनपुर्ति कैसे हो वार्ट सभा की बैठक का कोरम वार्ट सभा के कुल सदस्यों के दस्वे भाग या कम से कम पचास सदस्यों की उपस्थिती से पूरा होगा कि वार्डवा का सचीयूं वार्डवा अपने सदस्क्राइज stratum को बीच है से एक बैखती वार्डवा में के सचीयूं के रूपए करने हे तू सैनित करेगी जिसमें जिसकी सैचिरिंगी यगता ने उन्तमग दस्वीर क अच्छा उत्रिन हो तूर्व वार्डवा किमन में धूँ सुचना निर्गत करना बैटको की कार्जवाही अभी लिखित और सभाद्वारा समय समय पर फेगए अन्य दायत्व का निर्भहन करना है दोस्तों वह इस तरह से आप सभा करके अपने अधिकारों को अपने पावर को प्राप्त कर सकते हैं और अपने वाड़ों में जिस तिज की जरुवत है और डाइरेक्ट 25 से मांग सकते हैं आपके बातों की अंसुनी आपको लिखी तो बातों की अंसुनी एक दो बार किया जा सकता है जादा दिनों तक नहीं तो अगर पावर नहीं मिलता है मिला है लोग आपकी बाते नहीं सुनते हैं तो इस तरह से कार्ज करके आप अपने अधिकार को प्राप करते हैं तो महोदे आप वार्ट सदस हैं या वार्ट सचीव हैं आप इस बातों को जरूर सुनिए और समझे कोमेंट करके बताइए आपको यह वीडियो कैसा लगा त अधिकार अधिकार चिलाते हैं तो दोस्तों यह जरूर रखिएगा अधिकार के साथ करतब्य का भी निर्वान होना चाहिए फिर आप अच्छे रहें खुस रहें यही हमारी कामना आए फिर मिलते हैं वीडियो में धन्यवाद जय हिंद जय भारत बंदे मातुरा झाल